अद्विक को ब्लड कैंसर है। उसके माँ बाप उसके इलाज कराने में असमर्थ हैं। इन्हें आपकी एक छोटी सी मदद की ज़रूरत है। डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जाएँ और अद्विक की उम्मीद बने।
नमस्कार, मैं हूँ भुवनेश सेंगर और जुड़ चुके हैं आप MPTak के साथ। पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ, उनका एक बयान उनके लिए फजीहत बन गया है। जी हां, उन्होंने कह तो दिया कि honeytrap की पेन ड्राइव उनके पास है, इस बात का सरकार ध्यान रखे। अब सरकार ने जरा अच्छे से ही ध्यान रख लिया है और honeytrap कांड की जांच कर रही एसआईटी ने अब उनसे मांग ली है वही पेन ड्राइव जिसके बारे में कमलनाथ कह गए थे कि उनके पास है। पूरा मसला क्या है बहुत विस्तार से आपको बताते हैं। दरअसल पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने जब उमंग सिंघार की एक महिला मित्र की खुदकुशी का मसला सामने आया, कांग्रेस विधायक दल की बैठक में पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने डंके की चोट पर कह दिया कि भाजपा सरकार संभल के काम करे, हम डरने वाले नहीं हैं। उन्होंने कहा कि honeytrap कांड की पेन ड्राइव मेरे पास भी है, ये उनका कहना था। यही बात उन्होंने उज्जैन में भी दोहरा दी और यही उसी प्रेस के सामने दिए उनके वक्तव्य को आधार बनाकर आखिरकार इस पूरे मसले की जांच के लिए गठित एसआईटी, स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम जो है, उसके जो आईओ हैं, जो कि फिलहाल में महू किशनगंज थाने में पोस्टेड हैं, उन्होंने बाकायदा नोटिस भेज दिया है सीधे पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ को, और जिसमें कहा गया है कि थाना पलासिया में, हम आपको बता दें एसआईटी का गठन बाद में हुआ, पहले इस पूरे मसले पर honeytrap कांड में नगर इंदौर नगर निगम में पदस्थ इंजीनियर हरभजन सिंह ने पलासिया थाने, इंदौर के पलासिया थाने में रिपोर्ट दर्ज कराई थी। मूल प्रकरण वहां दर्ज है, उसी को आधार बनाकर कहा गया कि जो तमाम धाराएं गिनाई गई है कि आपके सूचना के माध्यम से सूचित किया जाता है कि पाँच पाँच तारीख की जो अब ऑनलाइन पत्रकार वार्ता में कहा कि honeytrap प्रकरण की पेन ड्राइव सीडी आपके पास मौजूद है। फिर ये कहा कि तमाम धाराएं गिनाई गई हैं, ये नोटिस जो इशू हुआ है ये भी आप देख रहे हैं इस वक्त। और ये कहा गया है कि चूंकि अत्यंत ये इस ये पेन ड्राइव ये आईटी एक्ट के तहत साक्ष्य है, महत्वपूर्ण दस्तावेज है और इसे आप तत्काल सौंपें। ये तारीख भी दे दी गई है दो जून, दो जून को दोपहर साढ़े बारह बजे अपने श्यामला हिल्स स्थित भोपाल स्थित निवास पर उपस्थित रहकर आप ये भौतिक साक्ष्य जो है, ये एविडेंस माना है और इसे सौंपें। यानी दो जून को एसआईटी पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ के घर पहुंचेगी ये पेन ड्राइव लेने के लिए, नहीं दिए तो पूछताछ करेंगे। अब इस पर कमलनाथ का कहना है कि पेन ड्राइव हमारे पास कहाँ है, वो तो सभी के पास है, इस तरह का उन्होंने बयान दिया है। लेकिन ये बात ज़रूर है कि ऐसा कहकर उन्होंने अपनी फजीयत बनाई है, क्योंकि कानूनन इस पूरे मसले पर अगर पेन ड्राइव उनके पास है, सवाल ये भी उठ रहा है कि पेन ड्राइव उनके पास थी honeytrap कांड की, वही honeytrap कांड जिसको लेकर बड़ा बवाल मचा, जिसको लेकर एसआईटी बनी, एसआईटी के मुखिया दो तीन बार बदले गए, मसला कोर्ट में भी चल रहा है। वही वही honeytrap कांड जिसको लेकर कहा गया कि इसमें बड़े बड़े दिग्गज फंसे हुए हैं, लेकिन सामने किसी का नाम नहीं है, इक्का दुक्का नहले मोहरों को छोड़कर। तो कमलनाथ जी पर सवाल ये भी उठ रहे हैं कि अगर आपके पास हनी उसकी पेन ड्राइव है तो आप उसे क्या किसी को ब्लैकमेल करने के लिए लेकर बैठे हैं? अगर वो है तो वो एविडेंस है, उसे सौंपते क्यों नहीं? एक बयान है, फजीयत है, देखना होगा दो जून को एसआईटी जब पहुंचती है पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ के घर दोपहर साढ़े बारह बजे, तब क्या होता है। तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिए MPTak के साथ।